नमस्कार शिक्छार्थियों, मैं डॉक्टर किरनलता डंगवाल, शिक्छा शास्त्र विभाग, लखनव विश्व विद्याले लखनव से N.I.O.S. के स्टूडियों में आपका स्वागत करती हूँ. आज क्या चर्चा का विशय परियावरन अध्यन और मूले हमारे परियावरन का महत्व भारतिय परंपरा के रूप में चलिए तो बात करते हैं कि परियावरन अध्यन और मूले यदि हम परियावरन अध्यन की बात करें या परियावरन की बात करें तो मूल्यों को समझने से परियावरण यानि परिवेश के विशय में जानना अति आवशक है परियावरण अध्यन परिवेश के सामाजिक और भौतिक घटकों की अंतक्रिया का अध्यन होता है और जब हम इन घटकों का अध्यन करते हैं तो इन घटकों के विशय में जानना भी आवशक है अगर हम साम गटकों में आती हैं और जब हम अगर प्राकृतिक या भौतिक घटकों की बात करें तो जो हमारे आसपास हवा, पानी, मिट्टी, धूप, पशुपक्षी, खानी जित्री भी चीजें हैं ये सभी चीजें भौतिक पर्यावरण के अंतरगत आती हैं अब पर्यावरण अध्यन को अगर हम देखें, यहाँ पर दो चीजों की विशेश तोर पर बात हो रही है, एक तरफ प्रकृति और दूसरी तरफ मनुश्य, तो पर्यावरण अध्यन के अंतरगत, मानव और इसके द्वारा निर्मित समाज या सामाजिक क्रिया कलापों का अ उसका अध्यन किया जाता है, तो पर्यावरण अध्यन को अगर हम समझें, तो इन दोनों चीजों का आपस में जो पारसपरिक्रिया होती है, जो अंतरक्रिया होती है, यही हमारा पर्यावरण अध्यन है, अब ये किस तरह से बच्चों में मूल्यों का विकास कर सकते हैं, क इसमें परियावरण अध्यन में क्यों कौन से ऐसे मूले हैं जो उसमें नहित होते हैं, जैसे कुछ उधारण के तौर पे कि जीवन के सभी रूपों के लिए बच्चों में आदर का भाव विक्सित करना, विविधता के जितनी भी सराहना की जाए, यानि हर एक मनोश्य, हर ए दूसरे से भिन्न है, तो इन चीजों के विशय में बताना, इसके अलाव कि जो विभिनताएं होती हैं, जो एक्जिस्ट करती हैं, जो की समाज में होती हैं, जो परियावरण में होती हैं, उसको स्वीकार करना, क्योंकि बच्चों को जब तक हम यह नहीं सिखाएंगे, कि यह विभिनताएं हैं, और यह क्योंकि अगर जिन चीजों को हम सुईकार नहीं करते हैं, वो कहीं न कहीं हमारे जीवन मूल्यों को जीवन को प्रभावित करने लगती हैं, इसी प्रकार से भाती-भाती के जो विचार होते हैं, हमारे विचार दूसरे हो सकते हैं, किसी अन् अलग अलग परिस्थितियों से आते हैं, उनके विचार भी अलग-अलग हो सकते हैं, तो उन विचारों के प्रती सकारात्मक तुरिष्टी कोण पैदा करना कि जो विचार हैं वो उसके अपने हैं, कोई कि कोई भी चीज सही या गलत नहीं हो सकती है, क्योंकि हरे एक चीजों को सीखने का हरे विचारों का संदर्व अलग-अलग होता है, कोई बात हमारे लिए अच्छी हो सकती है, तो वही बात हो सकता है, दूसरे के लिए बहुत अच्छी न हो, इसी प्रकार से शांती, सदभाव, सहनशीलता, ये सारे जो मूले होते हैं, ये हमारे परियावरन अध् की समझ एक अध्यापक होने के नाते बच्चों में विक्सित करना अतियावश्यक है, क्योंकि ये शिक्षक का करतव्य होता है, कि हम किस तरह से परियावरन अध्यन के माध्यम से बच्चों में इन मूल्यों का विकास करें, जब हम प्रकृति की बात करते हैं, तो प्रकृत ये बच्चों को हम दिखाएं, समझाएं, तो बच्चों में बहुत सारे मूले अपने आप विक्सित होने लगते हैं। लेकिन चलिए इसकी चर्चा करने से पूर्व ये जानना आवशक है कि आखिर मूले क्या होते हैं। क्योंकि जब हम मूले की बात करते हैं, तो बालक में जो मूले हैं, शिक्षक अधिगम के दौरान उन पर अच्छे या बुरे का लेबल नहीं लगा सकते हैं। क्योंकि जो भी मूले बच्चे लेकर आते हैं या बच्चे जो भी मूले उन्में नहीत होते हैं, हरे का कोई न कोई संदर्ब होता है, वो कभी भी अपने अनुभवों से, जो अपने माहौल से आता है, वो सभी चीजे विलकुल अलग अलग होती हैं. मूले निर्धारण के परियावरण के जो उद्देश से सम्मंद होता है परियावरण अध्यन के उद्देश विद्यार्थी और उसके चारों ओर के बातावरण में गहरा सम्मंद बनाने की ओर इंकित करता है यानि उसको लक्षित करता है बताता है कि ये क्या है इसी प्रकार से पर्यावरण के बारे में ज्ञान पर्यावरण के लिए सकारात्मक क्रियाओं के लिए काफी नहीं होता है केवल ये बता देना कि पर्यावरण क्या है पर्यावरण की जितनी भी अच्छी बाते हैं वो सब बताना उनकी क्रियाओं का बताना यही काफी नहीं होता है बच्चों के लिए बलकि परियावरण के प्रति अनुकूल, मनोवृतियां तथा मूले भी विक्सित होने चाहिए और यह कैसे करना चाहिए इसके लिए हम आप से अभी पाचित करते हैं परियावरण अध्यन में वे कौन से मूले हैं जिनका विकास बच्चों में किया जाना चाहिए इन परियावरण सम्बंदित मूल्यों की समझ एक शिक्षक को बच्चे के लिए उचित अनुभवों की योजना बनाने और संयोजन करने में साहयक होती है अब मूल्य क्या होते हैं इसके बारे में पहले जान ले कि जब हम छोटी-छोटी चीजों को परियावरण के संदर में समझने की कोशिश करते हैं तो उससे पूर्व ये जानना आवश्यक है कि मूल्य क्या है मूल्य मनुशिके सबसे शक्तिशाली प्रे रखें तथा व्यहवार पर सामान्य तोर पर प्रभाव डालते हैं मूल्य ही निश्चित करते हैं कि हमें इसको अच्छा, सही या स्वीकार्य समझना है बच्चों के जीवन में प्रारंभिक इस्तर पर ही प्रेक्षन, अन्य लोगों और जो भी परिवाद, समुदाय, समाज के साथ पारस्परिक क्रियाओं के द्वारा परियावरण में अपने प्रतिक्ष अनभवों द्वारा मूल्यों का विकास हो जाता है यदि बच्चों के परिवेश में नैतिक्ता के तत्व परियावत मात्रा में उपलब्ध नहीं होंगे, तो परिवेश में जिन तत्वों की प्रधानता होगी, वे ही बच्चे के जीवन के अंश बन जाते हैं यह आप सभी जानते हैं कि यदि बच्चा प्रतिदिन के माहौल में देखता है कि कोई चीज गलत हो रही है, तो वो धीरे धीरे उन चीजों को अपने जीवन में समाहित कर लेता है इसलिए यह अति आवशक है कि आसपास का परियावरर इस प्रकार का हो कि बच्चे जब भी अपने जीवन का अंश बनाए उस चीज को तो वो सही हो, अनुकूल हो और उसके जीवन को विक्सित करने वाली हो इसलिए कहा भी जाता है कि मूल्य पढ़ाये नहीं जाते हैं, अधिग्रहित किये जाते हैं, यानि जो संसकार भी हम घर में देते हैं, वो दिये नहीं जाते हैं, वो जिये जाते हैं यानि कि जब हम इन सब की बात करते हैं, जब मूल्यों को अधिग्रहित करने की बात करते हैं, तो ये एक बहुत ही महत्तुपूर्ण विशय बन जाता है क्योंकि जब भी हम विद्याले की या समाज की या परिवार की बात करते हैं तो बड़े खेत के साथ कहना पड़ता है कि जादा तर समय हम बच्चे के बौधिक विकास पर ध्यान देते हैं हम ये ध्यान नहीं रखते हैं कि बौधिक विकास के साथ साथ उसके जीवन में मूल्यों का भी विकास हो। शिक्षा शिक्षार्थी में बोध जागरत नहीं करते हैं। अता ये बहुत आवशक है कि उसके अंदर कुछ इस तरह की जिग्यासाएं पैदा की जाएं कि वो सत्य को खोजने के लिए स्वयम प्रेरित हो, उसको आत्म ज्यान हो, उसको पता हो कि हमारे नैतिक और आध्यात्मिक मूल्य क्या हैं, कैसे इनको विक्सित किया जाएं, ये ए पूरे कह सकते हैं कि पूरे विश्व में, प्रतेक बातावरण में सभी जगनिहित होते हैं, यानि एक व्यक्ति से लेके विश्व तक, जीवन का कोई छेतर ऐसा नहीं होता है जहां पर कि ये मूल्य न होते हो, इसके अतरिक्त जो भी, जैसे जो व्यक्ति है, परिवार है, समाज है ये सारी जगों पे ये मूले पाई जाते हैं जैसे कि आपने देखा होगा कि सामाजिक जीवन में बहुत तेजी से परिवर्तन आ रहा है और गौतम बुद्ध जी ने भी कहा था कि परिवर्तन ही एक ऐसा नियम है जो कि अपरिवर्तनी है और जो बहुत सत्य है वो सम चुद्नोतियां हमारे सामने आ गई हैं तो इसलिए बहुत आवशक है कि नवीन और प्राचीन के मध्य जो भी हमारी पुरानी चीजे हैं जो हमारे नई चुद्नोतियां आ रही हैं जो चीजें हमें जानने और समझने का प्रयास करना चाहिए इन दोनों के बीच में जो अंत संगठनकारी शक्तियां वप्रक्रियाएं गतिपाती हैं और विगटनकारी शक्तियों का छै होता है अब हम देखें कि बच्चों में मूलों का विकास कैसे होता है इसको जानने से पहले ये जानना अतियावशक है कि मूलों के प्रकार कौन-कौन से होते हैं किस-किस तरह के मूले होते हैं कि जो बच्चों में पर्यावरण अध्यन के माध्यम से विक्सित किये जाएं। मूल्यों के कई प्रकार होते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें कि सामाजिक मूले, सांस्कृतिक मूले, नैतिक मूले, व्याश्रिक मूले, आध्यात्मिक मूले, मानुविय मूले थोड़ी थोड़ी चर्चा करते हैं कि ये मूले अखिर क्या होते हैं जैसे कि हम अगर बातचीत करें कि मानवीय मूल, यानि जब हम प्रकृती के संदर्व में मानवीय मूलों की बात करते हैं, तो हमें ये ध्यान रखना चाहिए, एक शिक्षक होने के नाते, बच्चों में ये बताना बहुत आवशक है, कि मानव के लिए प्रकृती, उनको इसक प्रकृती में ही उसका जनम हुआ है, प्रकृती के लिए ही है, यानि प्रकृतिक चीजों में कैसे समाहित है, और किस प्रकार से उसको जीवन जीना चाहिए, कैसे प्रकृती की हर एक चीज से उसको शिक्षा लेनी चाहिए, और अपने में मूल्यों का विकास करना चाहिए तो बच्चों में इसका ज्ञान देना अती आवशक है कि मानव के लिए प्रकृती नहीं है, बलकि प्रकृती में मनुश्य है. इसी प्रकार से जब हम सामाजिक मूल्यों की बात करते हैं, तो प्रेम, करुणा, सहिश्नूता, न्याय, आधी जो बुन्यादी शिक्षाओं को पर्यावरण शिक्षा में बुना होना चाहिए. इन मूल्यों को पाला जाना चाहिए, ताकि इस धर्ती पर सभी प्रकार के जो जीवन है, जो जय विविताएं हैं, वो सुरक्षित रह सकें. इसके अतरिक्त जब हम सांस्कृतिक मूल्यों की बात करते हैं, तो जो कुछ रीती रिवाज, जो अनुस्थान, जो भी चीज़ें हम अपने द्यानिक जीवन में करते हैं, किस प्रकार से इनके द्वारा प्रकृतिकी रक्षा की जा सकती है, किस प्रकार से इनका पालन तो उनको सुरक्षित कैसे रखा जाए, कैसे उनका सनक्षण किया जाए, कैसे उसको बचाया जाए, इनको हम अपने सांस्कृतिक रीती रिवाजों से जोड़ कर अगर उन्हें बताएंगे, तो उनमें इस तरह के मुल्यों का विकास हो सकता है। इसी प्रकार से अगर हम नहतिक मुल्यों की बात करें, तो पर्यावरन शिक्षा में मानव केंद्रित, विश्व द्रश्य के बचाय, प्रिथवी केंद्रित मुल्यों को शामिल किया जाना चाहिए। चिक्षा प्रडाली में प्रिथवी नागरिक्ता की सोच को पढ़ावा देना चाहिए, तथा विश्व कल्याण के विशय में सोचना चाहिए। तो संपूर्ण विश्व हमारा परिवार है, इसका संप्रत्य भी बच्चों को जरूर देना चाहिए, और संपूर्ण विश्व हमारा परिवार है, यानि कि अगर हम प्रकृति के साथ यहां पे कोई छेड़ जाड़ करते हैं, तो इसका प्रभाव कहीं न कहीं पूरे परिवार है, अता हर संप्रयास करना चाहिए, कि बच्चों में ये भावना विक्सित की जाए, कि हम परियावरण की छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखें, जिससे की विश्व कल्यान हो सके, अब बात करते हैं आध्यात्मिक मूल्यों की, यानि बच्चों को छोटी-छोटी बातों का ज्यान देना अति आवश्यक है, जैसे की स्वासायम, आत्म अनुशाचन, संतोष, इच्छाओं की कमी, लालच, पारसपरिक और धार्मिक रूप से जो गहन तरीके से बुने गए बेहतरीन तक्तों हैं, इनको कैसे अपने ज्यान कराना बच्चपन से ही आवश्यक है, क्योंकि बच्चा अगर बच्चपन में जब उसकी उम्र होती है, जब हम एक कुमहार की तरह उसको एक बहुती सुन्दर धाचे में ढाल सकते हैं, उस समय उसको इन चीजों का ज्यान देना अति आवश्यक है, कि आत्म अनुश चीजों को हम एक समय सारणी के अनुसार, एक समय का प्रबंधन का ध्यान रखें, फिर उसको बताएं कि अगर वो समय पे कोई चीज नहीं कर पा रहा है, तो स्वयम का निरिक्षण करें कि ऐसा क्यों नहीं हो पा रहा है, और ऐसे नहीं हो पाने के कारण क्या-क्या हैं, नि मूल्यों का विकास कर सकते हैं। अब मूल्यों पर आधारित जो मूल्य की शिक्षा होती है, मूल्य आधारित पर्यावरन शिक्षा हमारी मानसिक्ता, हमारे दृष्टिकों और हमारी जीवनशाली में पूरी तरह से परिवर्तन लाती है। जो बच्चा होता है उसके चाली को कहीं न कहीं प्रभावित करती है अता शिक्षक को इसको समझने की आवशक्ता है और ये जरूरत है कि किन विधियों को अपनाया जाए कि बालक में परियावरण के संदर में मूल्यों को विक्सित किया जा सके और ये विधियां जैसे कि आप देख सकते हैं कि जब हम उसको कोई विषय पढ़ाएं क्योंकि बालियावस्था की जो उम्र होती है वो छे से लेके आठ वर्ष तक की होती है तो उसमें बच्चे को हम एक आपचारिक शिक्षा में उसको एक विषय के रूप में भी पढ़ा सकते हैं जैसे कि परियावरण अध्यन एक विषय के र अध्यन इसको शिक्षा दे सकते हैं जैसे जन मीडिया के माध्यम से भी बच्चों में मुल्यों का विकास किया जा सकता है जैसे परियावरण से संबंदित छोटे-छोटे क्लिप्स छोटे-छोटे डॉक्यूमेंटरी फिल्म्स बच्चों को दिखाकर उनके मुल्यों का व या जो हमारे समाज के जो बहुत उच्च पदासीन लोग हैं अगर वो छोटी-छोटी कारेशालाओं को कराने में सहयोग करें या जनता के साथ मिलके छोटी-छोटी कारेशालाओं जिसमें की परियावरण के साथ या जो परियावरण जो हमारा एक प्राकृतिक माहौल होत तो बच्चे बहुत अच्छी तरह से सीखते हैं और बच्चों में मूल्यों का विकास हो सकता है। अब अकर हम इसको भारती धरोहर के रूप में देखें, मूल्यों को समझें, तो परियावरण सरक्षान भारत की धरोहर में ही नहीं थे, हमें ये मूल्य विरासत में मिला है, जैसे रिशी अथर द्वारा लिखे गए, पृत्वी सुत्र में भी कहा गया है, कि धर्ती को उन्होंने मा कहा है, और जो समस्त इसमें रहने वाले प्राणी हैं, उनको बालक की संग्या दी है, तो यानि कि जो हमारे पुराने ग्रंथ हैं, जो हमारे महापुरुष लिख गए हैं, उसमें भी कहीं न कहीं परियावरण को संरक्षित करने का उदेश रहा है, परियावरण के विशे में उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी बातें कहीं हैं, अथर्व वेद में भी व्यासुदेव कुटुम्बकम की संकल्पना दी गई है, अगर हम देखें, तो भारत अच्छी परंपरा में भारत में हर दिन, हर सप्ता, हर महिने, साल, जो सांस्कृतिक माननेताएं होती हैं, उसे ओत प्रोत तथा सांस्कृतिक संदेशों से संबंधित हैं, हिमाले से लेकि कन्या कुमारी तक, अगर हम देखें, तो बहुत सारे ऐसे तीर्थ स्थल हैं, जिन को मनुष्यों को वो दे सकें, सारे तीर्थ स्थानों में कोई विशेश बात प्रकृति से संबंधित जरूर कही गई है, जैसे वहां की भोगोलिकता, परियावरण का ज्यान, मनोरंजन के इस्थल, अभ्यारण, अरण, सरोवर, जील, इन सभी के दर्शन करने से बहुत सार एसी प्राकृतिक चीजों को बच्चा समझ सकता है और उसमें मूल्यों का विकास हो सकता है, अब भार्थी धरोहर और चिंतन की जब हम बात करते हैं, तो चाहे वो हिंदु धर्म हो, बौध धर्म हो, जैन, इसलाम, इसाई, सिक्ष को भी धर्म हो, सभी में प्रकृति के सा सद्भाव पूर्ण संबंद बनाकर दहने को पर चोड़ दिया गया है, ऐसे ही रिगवेद की एक सुक्ति में भी कहा गया है, कि हम प्रिथवी के महान उपहारों का नमन करते हैं, यानि हर जगे प्रकृति ने जो कुछ हमें दिया है, उसके बारे में कुछ न कुछ हर एक गरंथ में हर एक धर्म में ये बात कही गई है, और अगर हम बहुत सारे अपने महान गरंथों को देखें, जैसे महाभारत, रमयन, भगवत गीता, इन सब में भी परियावरन संतुलन पर कुछ संदेश दिये गये हैं, और प्रकृति के साथ सामंज से बनाकर रहने के लिए पर भी जोड दिया गया है, तो देखें कितनी छोटी छोटी बातों को हर गरंथ में समाहित किया गया है, जो चीजें आज के दौर में हमारे लिए कष्टकारी हो रहे हैं, जिन चीजों पर हमने ध्यान नहीं दिया है, कि जिन चीजों का हम सही तरीके से सरक्षर नहीं कर प पूर्व हमारे ग्रंथों में हमारे रिशी मुनियों ने दिया था, जिस पर कि हमें चिंतन करने की आवशक्ता है और ये छोटी-छोटी बातों को बालकों को बताना अति आवशक है जिससे कि वो भविश्य में अपनी चीजों को अपने प्रकृति को अपने आसपास के परिय चित रख सकें। इसी प्रकार से रविन्ना टेगोर जी ने भी कहा था कि प्रकृति से अलग शिक्षा बालकों के लिए बहुत हानिकारक होती है। सिखाते हैं। तो रविन्ना टेगोर जी ने हमेशा इसके विशय में ही बात की। इसके अतरिक्त अगर हम और आगे देखें तो जो हमारे महान लेखक हुए जो कवी हुए जैसे काली दास, सूर दास, तुलसी दास बहुत सारे उन्हों ने भी अपनी रचनाओं में प्रकृत को मानव के रूप में प्रदर्शित किया, प्रकृति के बारे में बताया, बहुत सुंदर-सुंदर उनकी कविताएं, उनके ग्रंथ, उनकी लेख को अगर हम देखें, तो ये प्रकृति के विशय में बहुत अच्छा ज्यान और संदेश देते हैं, जो की बच्चों में आप देख सकते हैं कि इतने सारे जो ग्रंथ, जो पुरानी बातें जिसमें लिखी गई है, जैसे इस सभी में ये बताया गया है कि पेड़ पौधे जीव जन्तों पर दया करने की इनमें सीख दी गई है, कोई भी ऐसा ग्रंथ नहीं है, जिसमें कहा गया हो कि हम अपने प् होती हैं, जैसे गेहूं है, डाल है या बहुत सारी ऐसे चीज़ें होते हैं, जो हमारे किचन में होती हैं, उनका भी हमारे जीवन में बहुत महत्तो होता है, और सभी को सरक्षित करने के उदेश से इनको किसी न किसी दिन, किसी न किसी त्योहार और किसी न किसी देवी जो हमारे प्राचीन साहित्ते हैं, वो ये बताते हैं कि इन चीजों का महत तो क्या है, क्यों है, और इनको जब तीस त्योहारों के साथ जोड दिया गया, तब ही इन चीजों का सही मूले पता चला कि क्यों ऐसा किया गया. इन चीजों का, इन छोटी-छोटी बातों का ज्यान भी एक शिक्षक होने के नाते बच्चों को देना चाहिए, बच्चों में विक्सित करना चाहिए, अधिकतर जो शास्थ ने उनमें औशधी के रूप में फलों, जड़ी बूटियों की रक्षा करना, इन सब की बात भी कह ही गई है, इन्हें घरों के आसपास लगाने की शिक्षा भी जादा तर जो हमारे ग्रंथ हैं, उसमें कहा गया है, इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि जितने पेड़ पौधे हमारे आसपास होंगे, उतना ही अच्छा हमारा शारिरिक और मांसिक स्वास्थे होगा, उतने ही अच्छा बच्चे का विकास होगा, उतने ही अच्छे मूले बच्चे में विक्सित होंगे, उधारन के तौर पर आप देख सकते हैं, कि जैसे अगर हमारे घर के आसपास, अगर हम देखें कि इस प्रकार के जो व्रक्ष होते हैं, जैसे इमली, बरगद, नीम, आवला, और अरजून, इस तरह के बहुत सारे जो पेड़ पौधे हैं, अगर हमारे घर के आसपास होते हैं, तो कहीं न कहीं ये मनुष्य के शारिरिक और मानसिक स्वास्ते को विक्सित करते हैं, और सबल बनाते हैं, जैसे हम कक्षा में देखें, तो बच्चों को इस तरह का हमें फाइदा मिलता है, इसी प्रकार से हमारे पुराने ग्रंथों में ये भी कहा गया है कि पशु, पशुमों से भी प्रेम करना चाहिए, गायों का क्या महत तो होता है, भारती संस्कृति में दस अवतार में से ये बताया गया था कि कुछ अवतार हैं, जो चार अवता हैं, वो पशुमों के अवतार थे, यानि कि पशुमों की महत्ता को बताया गया है कि कैसे ये भी मनुष्य के जीवन को प्रभावित करते हैं, गाय की महत्ता को बताया गया है कि कि किस प्रकार से अगर गाय आपके आसपास रहती है, तो पर्यावरण को कैसे शुद्ध रख लक्षण में प्राचीन भारते परमपराओं का विशीष योगदान है। जितने भी हमारे रिशी मुनी थे, इन्होंने प्रकृती के जो समक्र शक्तियों को जीवन दाइनी के रूप में स्विकार भी किया और इन्होंने उनको देवता का इस्थानवी। जैसे कई बार उन्ह जल और वायू और अगनी इनका भी बहुत महत्तो होता है। जैसे कि अगर हम जल की बात करें, अगर हम छोटी-छोटी बाते बच्चों को बताएं, जैसे कि रिगवेद में भी कहा गया है कि जल अमरत है और जल में औशदी अगोण विद्धमान होते हैं। वायू की भी उ इसमें कहा भी गया एक लोकोक्ती भी है कि जब तक सांस तब तक आस। सांस यानि हमारी जो आस-पास की वायू है वो सांस लेने योग्य होनी चाहिए, वो कैसे हो इसकी शिक्षा बच्चों को देना भी आवशक है। इसी प्रकार से अगनी के विशे में, कि अगनी की क्या भूमिका होती है हमारे परियावरण में, रिगवेद में भी अगनी को पिता के समान कल्यान करने वाला कहा गया है, क्योंकि अगर हम इसको सही रूप में प्रयोग करें, तो ये बहुत फाइदेमंद होती है, अब इसी प्रकार से अगर हम देखें, तो शिक्षक की भूमिक क्या होती है, बालकों में मूल्यों को विक्सित करने में, बालकों में जागरुकता लाने में, जैसे बच्चों को ये शिक्षा शुरू से ही देनी चाहिए, उनके बाले काल से ही देने चाहिए, कि पौधों का क्या महत्त है हमारे जीवन में, तो उनको छोटी-छोटी क्रि को एक पौधा लगवा दिया इसी प्रकार से कोई अतिति घर पे आता है या कोई आयोजन किया जाता है तो उसमें एक पौधा देना चाहिए तो ये शिक्षा बच्चों को बार-बार देनी चाहिए जिससे उसको पता चले की पौधे पौधों का हमारे जीवन में क्या महत्व है कई बार क्या होता है सडकें बनती हैं इमारत बनती हैं और पेड़ पौधों को बेरहमी से काट दिया जाता है तो उन पेड़ पौधों के एहसास को भी बच्चों को एहसास कराना चाहिए कि इनको कटने न दे या इनको सररक्षित कैसे रखें कैसे इनको बचाते हुए चीजों का निर्मान करें, हमारे घर आंगन में भी पेड़ पौधों के लिए इस्थान होना बहुत आवशक है, ये भी बच्चों को ज्यान देना बहुत ज़रूरी है, इसके अलावा पानी का सरक्षण कैसे किया जाए, पानी के सरक्षण के लिए कई बार क्या होता है, कि ब हम प्रयोग करें पानी का, तो बहुत ही किफायत से करें, जब भी किसी महमान को पानी दें, तो आवशक नहीं है कि पूरा गलास पानी दें, पानी अगर उस गलास में बच जाता है, तो उस पानी का प्रयोग हम गमलों में, पौधों में डालने में कर सकते हैं, किचन में ब में अगर कभी भी पानी बचता है या कोई ऐसा पानी है जिसका प्रयोग नहीं हो रहा है तो उसको किसी भी तरह से बच्चों को बताना चाहिए कि इसका प्रयोग हम कैसे कर सकते हैं और सबसे महत्वपूर्ण बात जो की वर्तमान प्राविधिक यूग में, वर्तमान आधुनिक यूग में जो इलक्ट्रोनिक कच्रा करने की प्रविति बहड़ रही है, उसको बचपन से ही बच्चों में विक्सित करने की आवशकता है धन्यवाद